नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल में। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रहा होगा। आज का ये जो नोटिफिकेशन है, आज का ये जो वीडियो है, हम लोग डिस्कस करेंगे, डिटेल एनालिसिस करेंगे women police, women military police का, जो कि आपके इंडियन आर्मी के तरफ से रिक्रूटमेंट होता है और उसी का वैकेंसीज आपके सामने है, जो कि आप यहाँ पर ऑफिशियल साइट में आप देख सकते हो, जो कि आपका military police में जो बहनें भर्ती होना चाहते हैं तो उनके लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन है ये। ये पिछले साल भी आया था और इस साल भी निर्धारित समय से आ चुका है। जैसे आप लोग यहाँ पर जाओगे तो आप लोग देखोगे, देख पा रहे हो यहाँ पर the women military police enrolment for the soldier general duty. Okay, so हम लोग इस नोटिफिकेशन का डिस्कस करते हैं अच्छे से, विस्तार से। आप यहाँ पर कैसे आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो, कहाँ पर जाके फॉर्म फिलअप कर सकते हो, इसका इसका जो प्रोसीड्योर है ये कैसा है, तो हर चीज़ इस वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। तो आखिर तक बने रहिए और इस वीडियो को देखते रहिए। ओके, सो पहले अगर मैं बात करूँ तो टोटल हमारे पास वैकेंसीज़ कितनी है, हंड्रेड टोटल वैकेंसीज़ है। वो किस में वैकेंसी है, Women military police में। अगर कोई बहन आर्मी में जाना चाहता है, ठीक, आर्मी में जाना चाहती है, तो फिर उनके लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट एप्लीकेशन है और इस एप्लीकेशन का कुछ क्राइटेरिया है जो हमें जानने की ज़रूरत है। एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप होगा 6 जून 2021, इन द सेंस आज के तारीख से ही चालू हो गया इसका एप्लीकेशन। और यहाँ पर एप्लीकेशन चलेगी कब तक, 20 जुलाई 2021 तक। और इसका जो एडमिट कार्ड है ये रजिस्टर्ड ईमेल आईडी में आपका आ जाएगी। ओके, सो फिर अगर मैं बात करूं कि हर किसी का डाउट होता है कि ये हर एक का, हर एक, हर एक के ईमेल आईडी में आएगा या नहीं आएगा, तो फिर मैं आपको ये बता बता देना चाहता हूँ कि ये हर एक के ईमेल में नहीं आता है, क्योंकि ये कट ऑफ के ऊपर डिसाइड होता है कि ये कितने बंदो, मतलब किन, कितने को यहाँ पर लेना है, कितने कैंडिडेट्स को वो लोग सिलेक्ट करते हैं, ये डिपेंड होता है मार्क्स के ऊपर, एग्रीगेट मार्क्स के ऊपर, आप सभी को पता है। Okay, so candidates would reach the venue. और एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर है कि ये वेन्यू, वेन्यू में पहुँचना पड़ेगा आपको, जो कि है अंबाला, लखनऊ, जबलपुर, बेलगाम, पुणे एंड शिलोंग। वो डिपेंड करता है स्टेट वाइज। ओके, सो अब अगर मैं आगे की तरफ बात करना चाहूँ तो फिर आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि soldier GD women military police का एज क्राइटेरिया कितने से है, साढ़े सत्रह से 21 तक, जो कि आपके 1 अक्टूबर 2000 से 1 अप्रैल 2004 के बीच में होना चाहिए। और जो हाइट होना चाहिए वो हाइट कितना होना चाहिए, 152 सेंटीमीटर होना चाहिए। और क्लास टेंथ में आपका 45 मार्क्स एग्रीगेट में होना चाहिए और 33% मार्क्स हर एक पेपर में आपका होना अनिवार्य है। ओके, सो अब यहाँ पर एक बात आ जाती है जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। यहाँ पर देखिए इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि kindly note that once the registration of candidate is over, cut off list will be generated and admit card will be issued only to a limited number of candidate. तो ये लिमिटेड नंबर ऑफ कैंडिडेट्स को ही ये एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा और एडमिट कार्ड हर एक के पास नहीं पहुंचेगा। आप ये अच्छे से जान लीजिए, क्योंकि ये 100 women military police के लिए ही रिक्रूटमेंट है। तो 100 कैंडिडेट्स ही इसका एडमिट कार्ड, 100 से in the sense ratio proportion में सपोज 1000 कैंडिडेट के पास एडमिट कार्ड पहुंचेगा जिनका ये जो कट ऑफ क्राइटेरिया ज़्यादा होगा। अगर मैं बात करूं कट ऑफ की, तो पिछली बार जो कट ऑफ गया था समथिंग लाइक 60% के पास ही गया था। तो अगर आपके क्लास टेंथ में 60% के ऊपर है तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो निश्चित तौर से कि आपका एडमिट कार्ड आ सकता है। ओके, तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि cut off, cut off merit list will be decided based on the first the aggregate marks in class tenth. There, there, thereafter if there are more candidates with the same marks then candidates of higher age will be preferred. जो हायर एज के कैंडिडेट्स हैं उनको ही प्रीफर किया जाएगा अगर सभी के लगभग टू लगभग सेम मार्क्स परसेंटेज हो तो। अब बात कर लेते हैं इसका रनिंग की। तो रनिंग आप लोग अच्छे से जानते हो कि 1.6 किलोमीटर रनिंग है, जो कि आपको फर्स्ट ग्रुप साढ़े सात मिनट, साढ़े सात मिनट में और सेकंड ग्रुप जो है 8 मिनट में। आपको लॉन्ग जंप 10 फीट का मारना पड़ेगा और 3 फीट का हाई जंप मारना पड़ेगा। सो, ये है आपका क्राइटेरिया, यहाँ पर कोई चिनअप नहीं है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि डॉटर ऑफ सर्विसमैन, अगर सर्विसमैन या फिर एक्स सर्विसमैन के अगर बेटियाँ हो तो फिर यहाँ पर आपको हाइट में छूट मिलेगी 2 सेंटीमीटर और वेट में छूट मिलेगी 2 सेंटीमीटर की। और फर्दर आप यहाँ पर देख पा रहे हो। ओके, चलिए नीचे की तरफ बढ़ते हैं। फिटनेस के बारे में जो मेडिकल स्टैंडर्ड्स है वो सब एकदम फिट होना चाहिए, ठीक, प्रेगनेंसी नहीं होना चाहिए, ठीक। Then after written test. अब जो महत्वपूर्ण बात है, जैसे ही आप क्वालिफाई करते हो, जैसे ही आप रन क्वालिफाई करते हो, रन को क्वालिफाई करने के बाद ही आपके पास C E E in the sense written test through common entrance examination, C E E examination होगा आपका, वो वेन्यू पे होगा जैसे आर्मी जी डी का होता है। इन द सेंस 100 मार्क्स का पेपर होता है जिसमें 50 क्वेश्चंस आते हैं। तो फिर उसका रेफरेंस हमारे यूट्यूब चैनल से ही ले सकते हो आप, क्योंकि हम लोग वुमेन पुलिस के लिए एक अलग से क्लासेस चालू करेंगे जो कि डेडिकेटेड होगा सिर्फ वुमेन पुलिस का। और आप एप्लीकेशन, हमारा खुद का एप्लीकेशन में भी जाके क्लास ले सकते हो, जो कि आपका डिस्क्रिप्शन में जिसका लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो ये एप्लीकेशन को। ओके, सो अब फर्दर अगर मैं बात करूँ इसकी, तो आप जैसे ही रिटर्न क्वालिफाई करते हो, रिटर्न आप रिटर्न का वेन्यू आपको बता दिया जाएगा, एडमिट कार्ड बता दिया जाएगा, लोकेशन, डेट सब कुछ बता दिया जाएगा जैसे ही आप रन पास करते हो। और उसके बाद, उसके बाद आपका एडमिट कार्ड आएगा मेडिकल का, देन मेडिकल हो गया। और आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर आपको नेगेटिव मार्किंग रहेगा और, और जो आपका रिज़ल्ट है वो आपके join Indian army dot N I C dot in में ही घोषित कर दिया जाएगा। ओके, अब मेरिट प्रिपरेशन होगा। Rallies are being held at 6 different locations. Each location is catering of candidates from the group of state based on the geographical proximity of the states. Okay, तो separate merit list होगा। Reserve list will be prepared for each rally location. अलग-अलग मेरिट लिस्ट होगा अलग-अलग रैली लोकेशन के लिए। तो फिर आप इसके भी इंत-, मतलब इन द सेंस ये भी आप जान लो कि अलग-अलग जियोग्राफिकल प्रॉक्सिमिटी स्टेट्स के हिसाब से ही आपका ये मेरिट लिस्ट निकलेगा। देन आफ्टर आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन तो आपको पता ही है। उसके बाद आपको क्या-क्या लेके जाना पड़ेगा, डोमिसाइल सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा। अगर आप कास्ट से बिलोंग करते हो तो कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा। आपके स्कूल या फिर कॉलेज से कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा। अगर आप एनसीसी विंग, एनसीसी सर्टिफिकेट है आपके पास तो आप एनसीसी सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा आपको। Okay, so unmarried, unmarried certificate भी आपको लेके जाना पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट आधार कार्ड, ये सब तो है आपके पास। ओके, सो यही सब आपका था। ओके, सो आप जैसे ही अप्लाई करोगे, जैसे ही आप अप्लाई करोगे तो आपके, आपके, आपके जो ईमेल आईडी है, आपके ईमेल आईडी में अगर आप क्वा-, कट ऑफ क्वालिफाई करते हो, मान लीजिए कि क-, कोई भी स्टेट का कट ऑफ 60% से अप गया है, तो अगर आपका कट ऑफ क्वालिफाई होता है तो फिर आपके निश्चित, निश्चित तौर से आपका एडमिट कार्ड आपके ईमेल आईडी में ही आ जाएगा, जिसको लेके आप फर्दर पीएफटी के लिए जा सकते हो, जो कि ये निर्धारित लोकेशन में, ये 6 लोकेशन में आपका पीएफटी होगा और उसी के बाद आपका रिटन एग्जामिनेशन और मेडिकल टेस्ट होगा, और जिसके बाद आपका result join Indian army dot N I C dot in में घोषित कर दिया जाएगा। तो इ-, मैं और एक बार बता देना चाहता हूँ कि इसका एप्लीकेशन ऑलरेडी चालू हो चुका है।
6 जून से, देख, देख पा रहे हो आप, 6 जून से 20 जुलाई तक ये एप्लीकेशन चालू है। तो प्लीज़ आप लोग अप्लाई करिए इसको और पढ़ते रहिए हमारे साथ, और हमारे इस वीडियो को, वीडियो को एक प्यार भरा झपकी दे दीजिए, क्योंकि इसी क्ला-, इसी चैनल में आपका वुमेन पुलिस का जो बैचेस है वो च-, चालू रहेंगी, एवं उसके साथ साथ हमारा खुद का एप्लीकेशन भी है जो कि आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, जिसका नाम है exam warrior. Okay, so that's all. So उम्मीद करता हूँ कि इस बार आपका सपना पूरा हो और आप आर्मी में भर्ती हो पाए, क्योंकि एवरीथिंग जो हम सपना देखते हैं वो सपने को पूरे करने के लिए ही सब पढ़ाई करते हैं। ओके, और इतने दिनों बाद जब ये निकला है तो अब छोड़ नहीं सकते, प्रिपरेशन करते रहिए। जितना आपको स्प्रिंग, आपको एक चीज़ पता है कि स्प्रिंग, स्प्रिंग बनना पड़ेगा आपको, जितना आपको दबाया जाए उतना ही ऊपर जंप करिए, क्योंकि एक ना एक दिन आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। इतने दूर रैलीज़ है बोल के पीछे मत हटिए, आप मेहनत करते रहिए, आप मेहनत का फल आपको ज़रूर मिलेगा। सो इसी के साथ आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म। और अगर आपको हमारे साथ जुड़ना है तो फिर हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। और हमारा क्लास ऑलरेडी चालू है तो आप वहाँ से भी रेफरेंस ले सकते हो। और dedicated class women military police का हमारे एप्लीकेशन में चल रहा है। ओके, सो वहाँ से भी आप इसका लुत्फ़ उठा सकते हो। So do take care of yourself. धन्यवाद एंड जय हिंद।